दोस्तों आज हम Trick से याद करेंगे वाद्य यंत्र और उनके वादक। इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई, आप देख रहे हैं एग्जाम में बार बार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और बिल्कुल इजी Trick के साथ इन सबको हम कवर करेंगे। एक बार अगर आप वीडियो को अच्छे से समझ लेते हैं तो इस टॉपिक को आप जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। तो भाई स्वागत है आप सभी का gk mahatmaji में। चलिए शुरू करते हैं फटाफट। सबसे पहले बात करते हैं सरोद वादक की। कौन कौन है? जरीन दारूवाला, एक बार देख लीजिए फिर Trick से याद करेंगे। हाफिज खां, मुकेश शर्मा, विश्वजीत राय चौधरी, बुद्धदेव दास गुप्ता, अली अकबर खां, अलाउद्दीन खां, अमजद अली खां, ये सब हैं सरोदा वादक। अब इन्हें Trick से याद करेंगे। देखिए सरोदा को आप रिलेट कीजिए सरद से। सरोदा सरद, अगर ये आपको याद हो गया ना, ये सारे नाम आपको याद हो जाएंगे। सरोदा सरद सरहद। तो सबसे पहले है जरीन दारूवाला। दारूवाला के भाई दारू पी के कभी भी आप सरहद पर मत जाइए, हो सकता है आपका एक पैर दूसरी साइड चला जाए और वहां से फायर आए धड़ाक। तो दारू पी के कभी भी ना सरहद पर मत जाइएगा, खतरनाक हो सकता है। सरहद यानी कि सरोदा वादक कौन हो गए? जरीन दारूवाला। जरीन, जरा ध्यान रखिएगा, दारू पीकर सरहद पर मत जाइएगा। जरीन दारूवाला सरोदा वादक सरहद। नेक्स्ट हाफिज खां। हाफिज का हो गया हिफाजत। हाफिज हिफाजत कौन कर रहा है भाई सरहद पर? हमारे सैनिक भाई कर रहे हैं सरहद पर हमारी हिफाजत। हाफिज हिफाजत कौन कर रहा है? सैनिक भाई कर रहे हैं। तो एक सलूट कीजिए इंडियन आर्मी को। नेक्स्ट है मुकेश शर्मा, ये भी सरोदा वादक हैं। अब मुकेश का हो गया मुक्के। सरोदा यानी कि सरहद पर गोले बारूद चलते रहते हैं और कभी-कभी मुकेश मुक्के भी चल जाते हैं भाई। इंडियन आर्मी को कोई पकड़ में आ गया ना तो फिर उस पर मुक्के चलते हैं, मुकेश मुक्के चलते हैं और वो बेचारा शर्मा जाता है, शर्मा कर भाग जाता है। तो सरहद पर दुश्मन देश मुक्के खाकर शर्मा जाता है और भाग जाता है। नेक्स्ट है विश्वजीत राय चौधरी। विश्वजीत राय, विश्व को जीतने की बात हो रही है तो भाई विश्व को हम कैसे जीत सकते हैं? विश्व को जीतने के लिए सरहदों को पार करना पड़ेगा। भाई देश के अंदर बैठे बैठे तो विश्व को नहीं जीत सकते ना। विश्व को जीतने के लिए हमारी आर्मी को सरहद, सरहदें पार करनी होगी और जो सरहदों को पार करेगा यानी कि सरोदा, वो ही विश्व को जीत सकता है, विश्वजीत राय चौधरी। उसके बाद है बुद्ध देवदास गुप्ता। बात हो रही है सरोदा यानी कि सरहद की। भाई कई ना बुद्धिमान होते हैं बुद्धदेव, कई बुद्धिमान होते हैं वो गुप्ता, गुप्त तरीके से सरहद को पार कर जाते हैं। कई ना बहुत ही बुद्धिमान होते हैं गुप्ता, और वो गुप्त तरीके से सरोद यानी कि सरहद को पार कर जाते हैं। भाई बिल्कुल आसान है ये। बुद्धदेव दास यानी कि बुद्धिमान लोग गुप्ता गुप्त तरीके से सरोद सरहद को पार कर जाते हैं बस। अली अकबर खां, ये भी सरोदा वादक है। अब भाई सरहद के बारे में हर रोज अकबर, अकबर का हो गया अखबार, सरहद के बारे में हर रोज अखबार में पढ़ने को मिलती है भाई, आज सरहद पर गोलीबारी हो गई, आज सरहद पर ये हो गया, वो हो गया। तो सरहद के बारे में हमें अकबर अखबार में रोज पढ़ने को मिलता है। उसके बाद है अलाउद्दीन खां, ये भी सरोद वादक है। अलाउद्दीन खां भी भाई भारत आया था, हमले किए थे, तो वो भी सरहद पार करके आया था। सरोद सरहद पार करके कौन आया? अलाउद्दीन खिलजी। नेक्स्ट अमजद अली खां। अमजद अली को हम रिलेट करेंगे अमजद खान से, सोलम फिल्म वाले अमजद खान से, गब्बर से। और भाई शोले फिल्म ने भी, अमजद खान ने भी, गब्बर ने भी सारी सरहदें पार कर दी थी भाई। Sholay film super duper duper hit हुई, तो शोले फिल्म ने यानी कि अमजद खान ने सारी सरहदें पार कर दी थी, अमजद खान अली। एक बार इसका फास्ट रिवीजन कर लेते हैं। सरोद का हो गया सरहद, और भाई सरहद पर कभी भी दारू वाला दारू पीकर नहीं जाना चाहिए, खतरनाक हो सकता है। हाफिज यानी कि हिफाजत, सरहद पर कौन कर रहे हैं? हमारे सैनिक भाई कर रहे हैं हमारी हिफाजत। मुकेश शर्मा, मुकेश यानी कि मुक्के खाकर शर्माकर दौड़ जाते हैं पड़ोसी देशों के आतंकवादी। विश्वजीत राय चौधरी, विश्व को जीतना है तो भाई सरहदों को पार करना पड़ेगा। बुद्धदेव दास गुप्ता, जो बुद्धिमान लोग होते हैं ना, वो गुप्ता यानी कि गुप्त तरीके से सरहद को पार कर जाते हैं। अली अकबर खां, अखबारों में सरहद के बारे में रोज सुनने को देखने को मिलता है। अलाउद्दीन खां यानी कि अलाउद्दीन खिलजी भी सरहद पार करके आया था। अमजद अली खां यानी कि शोले फिल्म भी सरहदें पार कर गई थी। देखिए दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, थोड़ा टफ टॉपिक है, एक बार में शायद आपको समझ ना आए, आप दो बार तीन बार इस वीडियो को जरूर देखिएगा, 101% ये सभी क्वेश्चन आपको समझ आ जाएंगे और आपको दोबारा कभी भी इस चैप्टर को पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट सितारा वादक कौन कौन है? वंदे हसन, निखिल बनर्जी, विलायत खां, शाहिद परवेज, बुद्धिदित्य मुखर्जी, पंडित रविशंकर, उमा शंकर मिश्रा। अब देखिए सितारा को हम रिलेट करेंगे फिल्मी सितारे से, फिल्म स्टार से। अब लड़का कह रहा है अपने दोस्तों से कि भाई मैं फिल्मी सितारा बनना चाहता हूं, फिल्म स्टार बनना चाहता हूं, तो क्या होता है? बंदे हसन, वंदे हसन, बंदे हंसने लग जाते हैं, हाँ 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 हाँ, ये देख शकल देख इसकी, ये फिल्म सितारा बनेगा, फिल्म स्टार बनेगा। वंदे हसन, बंदे हंसने लग जाते हैं भाई। लेकिन लड़के ने भी हार नहीं मानी और फिल्मी सितारा बन के रहा। नेक्स्ट निखिल बनर्जी। अब निखिल का हो गया निखर, निखिल निखर सरजी, बनर्जी सरजी, निखर गई सरजी। क्या जिंदगी किसकी? लड़के की। क्यों? क्योंकि वो फिल्मी सितारा बन गया। भाई वो कहता था कि मैं फिल्मी सितारा बनूंगा तो बंदे हंसते थे, लेकिन वो फिल्मी सितारा बन गया तो निखिल निखर गई सरजी, बनर्जी सरजी, उसकी जिंदगी। नेक्स्ट है विलायत खां। अब विलायत से भी उसके लिए रिश्ते आ रहे हैं। पहले कोई पूछता नहीं था, वो सितारा बन गया, जिंदगी निखर गई, अब विलायत से रिश्ते आ रहे हैं, परदेश से, दूसरे देशों से, सीधी भाषा में कहे, आम भाषा में कहे तो विलायत से रिश्ते आ रहे हैं भाई उसके लिए। क्यों? क्योंकि वो सितारा बन गया है।
उसके बाद है शाहिद परवेज। अब एक खास बात है भाई, सितारों का, स्टारों का एटीट्यूड होता है। अब वो जब तक सितारा नहीं बना था धक्के खा रहा था, जैसे ही वो स्टार बना, सितारा बना, शाहिद शादी के लिए परवेज परहेज करने लगा, मना करने लगा, नहीं शादी नहीं करूंगा, अभी नहीं करूंगा। शाहिद परवेज भाई स्टार बनने के बाद, सितारा बनने के बाद हर कोई शादी से परहेज करता है। शाहिद परवेज। नेक्स्ट बुद्धादित्य मुखर्जी। अब भाई बात हो रही है सितारा वादक की, सितारा यानी कि स्टार बनने के लिए, सितारा बनने के लिए बुद्धि भी चाहिए मुखर्जी यानी कि सर जी। बुद्धादित्य बुद्धि भी चाहिए मुखर्जी, मुखर्जी को रिलेट कर रहे हैं हम सर जी से। एक और पीछे आया था बुद्धादित्य दास गुप्ता, बुद्धि जिसके अंदर होती वो गुप्त तरीके से सरहद को पार कर जाता है, सरोदा वादक, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सितारा की बात कर रहे हैं, सितारा बनने के लिए, फिल्म स्टार बनने के लिए भी बुद्धि चाहिए सर जी, बुद्धादित्य मुखर्जी। नेक्स्ट पंडित रविशंकर और उसके बाद है उमा शंकर मिश्रा। दोनों में शंकर आ रहे हैं, शंकर भगवान जी हैं। तो मैं तो यही प्रार्थना करूंगा, हे शंकर भगवान जी आप मुझे भी सितारा बना दीजिए, स्टार बना दीजिए। हे शंकर भगवान जी, हे उमा शंकर भगवान जी, मुझे भी सितारा बना दीजिए, स्टार बना दीजिए। नेक्स्ट संतूर वादक कौन कौन है? वर्षा अग्रवाल, अभय रुस्तम सोपोरी, भजन सोपोरी, शिव कुमार शर्मा, तरुण भट्टाचार्य। अब देखिए यहाँ पर जो शिव कुमार शर्मा जी हैं और भजन सोपोरी हैं, इनका हाल ही में निधन हुआ था, तो ये दो पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, हो सकता है एग्जाम में पूछ ली जाए। और ये संतूर वादक हैं, Trick से याद करते हैं। अब संतूर को हम रिलेट करेंगे संतरा से। संतूर, संतरा आप सभी ने खाई होगी, टेस्टी होती है। तो सबसे पहले है वर्षा अग्रवाल। अब बात हो रही है संतरा की और वर्षा की यानी कि बारिश की, तो भाई मैं तो यही कहूंगा बारिश के सीजन में आप भी एक संतरा का पौधा लगा दीजिए। बारिश के सीजन में अग्रवाल, अगर आप फ्री हो, अगर आपके पास संतरा का पौधा हो तो लगा दीजिए। अगर आप फ्री भी नहीं है ना अग्रवाल, तो भी कोई बात नहीं, वर्षा में बारिश में एक संतरा का पौधा लगा दो बस। उसके बाद है अभय रुस्तम सोपोरी, और यहां पर है संतूर, संतूर का हो गया संतरा। अब अभय जो है ना वो भाई छुपा रुस्तम निकला, सौ पोरी, सौ बोरी, सौ पोरी, सौ बोरी भर के ले आया संतरा की। एक किलो नहीं, दो किलो नहीं, अभय को संतरा इतनी अच्छी लगती है कि अभय छुपा रुस्तम निकला, पूरी सौ बोरी, सौ पोरी, सौ बोरी भर के ले आया संतरा की। कौन? अभय रुस्तम सौ पोरी। नेक्स्ट भजन सौ बोरी। अब इतनी बोरियों का क्या करेगा भाई, आसपास में जहां भी भजन हो रहे थे ना वहां पर सौ बोरी दे दी। भजन सौ बोरी, भाई जहां पर भी भजन हो रहे थे वहां पर संतरा की सौ बोरी दे दी। नेक्स्ट शिव कुमार शर्मा, शिव, शिव की बात हो रही है, शिव से हो गया शिवरात्रि। और भाई शिवरात्रि में भी शिव के व्रत होते हैं तो वहां पर भी संतरा काफी चलता है, संतरा बहुत खाया जाता है शिवरात्रि को, शिव के व्रतों पर संतरा बहुत खाया जाता है। इसलिए वो जो सौ बोरियां थी ना, सौ की सौ बोरी शिवरात्रि के दिन खत्म हो गई। उसके बाद है तरुण भट्टाचार्य। अब देखिए संतरा का क्रेज आप इस चीज से ही लगा सकते हैं, सौ की सौ बोरी खत्म हो गई और जिसे नहीं मिली संतरा उन्होंने तुरंत भटाभट शुरू कर दिया आचार्य जी भट्टाचार्य। अब बंदा कह रहा है आचार्य जी से कि आचार्य जी संतरा की इतनी डिमांड थी, जिन्हें मिल गई वो तो खुश, जिन्हें नहीं मिली उन्होंने तरुण तुरंत भटा भटाभट शुरू कर दिए चार्य। आचार्य जी को बता रहे हैं तरुण भट्टाचार्य। सिंपल भाषा में इतना याद रखना भाई, जिसे संतरा नहीं मिली उन्होंने तुरंत एक दूसरे को भटाभट मारना शुरू कर दिया, तरुण भट्टाचार्य। अब भाई देखिए इस टॉपिक पर मैं Trick तो बना रहा हूं, लेकिन मुझे एक डाउट है कि ज्यादा मिक्सअप तो नहीं हो रहा है, आपको समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर आ रहा है तो भाई मेरा डाउट दूर कर दीजिए, कमेंट्स बॉक्स में यस लिख दीजिए, समझ नहीं आ रहा तो नो लिख दीजिए। कोई भी चेंजमेंट करना हो Trick में तो वो भी आप बता दीजिए ताकि हम उसी हिसाब से नेक्स्ट वीडियो लेकर आए। नेक्स्ट सहनाई, और भाई सहनाई वादक हैं बिस्मिल्लाह खां, मधुकर टी धूमल, अनंतलाल, दयाशंकर जगन्नाथ, अली अहमद हुसैन खां, ये सब हैं सहनाई वादक। अब सहनाई भाई शादियों में बजती है कि भाई तेरी तो सहनाई बज गई, पार्टी सार्टी कर दे, तो सहनाई जहां आ गई वहां समझो शादी आ गई, सहनाई शादी का आपस में संबंध हो गया। तो हम भी एक टाइम था जब कोई काम धंधा नहीं था तो शादी में सहनाई बजाने के लिए चले गए, तो वहां पर हमें क्या मिला, सहनाई बजाने के बदले में क्या मिला, बीस मिला, बीस रुपए मिला, बीस मिला, बीस रुपए मिला और फ्री का खा खाना खाया। भाई शादी में सहनाई बजाने गए थे तो पूछ रहे क्या मिला, क्या मिला, क्या मिला, बीस रुपए मिला और फ्री का खाना खाया, खा बिस्मिल्लाह खा। उसके बाद है मधुकर टी धूमल। अब सहनाई बज गई, शादी हो गई, तो सावधानी बरतना भाई, मधुकर मधुरता से रहना, अगर तीन दो पांच की ना तो जिंदगी धूमल धूमिल हो जाएगी, मिट्टी में मिल जाएगी। सहनाई नहीं बजी थी जब दूसरी बात थी, सहनाई बजने के बाद मधुरता से रहना ना तो जिंदगी धूमिल हो जाएगी, धूल मिट्टी में मिल जाएगी, ये ध्यान रखना। उसके बाद है अनंत लाल, और तेरा अंत हो जाएगा मेरे लाल। सहनाई बजने के बाद यानी कि शादी होने के बाद बीवी से पंगे मत लेना, ना तो तेरा अंत हो जाएगा मेरे लाल, अनंत लाल। उसके बाद है दया शंकर जगन्नाथ। भाई जिसकी सहनाई बज गई उस पर दया करे शंकर भगवान, हे जगन्नाथ उस पर अपनी कृपा बनाए रखना, उस पर दया करना। नेक्स्ट है अली अहमद हुसैन खां। अब देखिए भाई सहनाई तो बजनी है किसी ना किसी दिन, सभी की बजनी है, आज इसकी बज गई कल उसकी बज गई। अब यहां पर अहम क्या है, अली अहमद, अली यानी कि अब अहमद का हो गया अहम क्या है? हुसैन। हंसेगा कौन? हुसैन हंसेगा कौन, रोएगा कौन, ये अहम है भाई। शहनाई बजने के बाद अहम क्या है? हुसैन। हंसेगा कौन, रोएगा कौन, बिल्कुल सिंपल है। नेक्स्ट, बांसुरी वादक कौन कौन है? एन नीला, राजेंद्र प्रसन्ना, राजेंद्र कुलकर्णी, हरिप्रसाद चौरसिया, संतोष संत, रोनू मजूमदार, पन्नालाल घोष, वी कुंजमणि, ये सब है बांसुरी वादक। और भाई अगर आपको हमारी वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब बांसुरी का तो हो गया भाई बांसुरी, बस इससे ही याद करेंगे Trick को। अब एक बंदा है बहुत ही जबरदस्त बांसुरी बजाता है, लेकिन उसकी खास बात है क्या कि वो एन एनक लगाता है। कैसा? नीला। वो एनक लगाता है नीला और फिर बांसुरी बजाता है। एनक लगाए बगैर बांसुरी नहीं बजाता है। बांसुरी बजाता है, बहुत अच्छी बजाता है, लेकिन खास बात यह है कि वो एनक लगाता है नीला, उसके बाद बांसुरी बजाता है। उसके बाद है राजेंद्र प्रसन्ना, और इतनी जबरदस्त बांसुरी बजाता है राजेंद्र, राजा भी प्रसन्ना, प्रसन्न हो जाते हैं भाई। जब वो एनक लगा के नीले रंग की बांसुरी बजाता है ना, तो राजा भी प्रसन्न हो जाते हैं, राजेंद्र प्रसन्ना। उसके बाद है राजेंद्र कुलकर्णी, राजेंद्र प्रसन्ना और राजेंद्र कुलकर्णी सेम हो गया ना भाई, तो राजेंद्र राजेंद्र से आप याद रखिए, राजा खुश हो जाते हैं बांसुरी सुन के। उसके बाद है हरिप्रसाद चौरसिया, काफी फेमस है, Trick से भी देख लीजिए भाई। वो बांसुरी ना इतनी जबरदस्त बजाता है, सुबह सुबह ना ऐसा लगता है जैसे हरि स्वयं प्रकट होकर प्रसाद बांट रहे हो चौरसिया चारों तरफ। जब वो सुबह सुबह बांसुरी बजाता है ना, तो ऐसा लगता है स्वयं हरि प्रसाद वितरित कर रहे हो, प्रसाद बांट रहे हो चौरसिया चारों तरफ, इतनी शानदार बांसुरी बजाता है। उसके बाद है संतोष संत। और भाई उसकी बांसुरी सुन के ना मन में संतोष होता है, संतुष्टि होती है, सारे दुख दर्द तकलीफ भूल जाते हैं। जब वो सुबह सुबह बांसुरी बजाता है तो मन को संतोष मिलता है, संतुष्टि होती है, संतोष संत। और जिस दिन वो बांसुरी नहीं बजाता, बांसुरी बजाता है उस दिन सब हंसी खुशी रहेंगे, पूरा एंजॉय करेंगे। जिस दिन वो बांसुरी नहीं बजाता ना भाई, उस दिन रोनू रोनू मजूमदार रोने को मजबूर होते हैं लोग, रोने को मजबूर हो जाते हैं लोग। अरे ऐनक वाला नहीं आया, नीली ऐनक वाला नहीं आया, आज बांसुरी नहीं बजाई, रोने को मजबूर हो जाते हैं लोग भाई, वो इतनी जबरदस्त बांसुरी बजाता है। नेक्स्ट पन्ना लाल घोष और उसके बाद है वी कुंजमणि। अब देखिए ये तो है पार्ट वन। पार्ट टू में हम जो भी बच गए, तबला हो गया, वायलिन हो गया, पखावज, रुद्र वीणा, वीणा, मृदंग, जितने भी बच गए उन सभी को कवर करेंगे और उनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा, तो आप इसका डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, लिंक आपको यहीं मिल जाएगा पार्ट टू का।